नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. RJD में बैठकों का दौर चल रहा है। कल RJD विधायक दल की बैठक राबड़ी आवास पे हुई, तो आज राबड़ी आवास पर RJD के नए जिला अध्यक्षों की बैठक होनी है। दरअसल आपको बता दें कि दो दिन पहले RJD के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने RJD के जिला अध्यक्षों के नाम का ऐलान किया गया था, जिसमें जातीय समीकरण का बखूबी से ख्याल रखा था और पार्टी ने पैंतालीस फीसदी आरक्षण जो देने का वादा किया था वो भी पूरा किया। आपको बता दें कि RJD में जिला अध्यक्षों की जो सूची, जो नामों का ऐलान किया गया, उसमें अति पिछड़ों और यादवों की को काफ़ी संख्या में जगह दी गई। आपको बता दें कि आज जो बैठक होनी है नए जिला अध्यक्षों के साथ राबड़ी देवी की होनी है। तेजस्वी यादव भी उस बैठक में मौजूद रहेंगे और बैठक में बूथ स्तरीय कमेटी बनाने को लेकर चर्चा होगी। बूथ को कैसे मजबूत किया जाए इसको लेकर रणनीति तैयार की जाएगी। ये बैठक आज राबड़ी आवास पे होनी है। अभी से ही RJD पूरी तैयारी से बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर कर रही है। कल RJD विधायक दल की बैठक हुई जिसमें सभी विधायकों को बुलाया गया और विधायकों से फीडबैक लिया गया और साथ ही जो नए जिला अध्यक्ष बनाए गए उस विधायक दल की बैठक में उस पर भी चर्चा की गई। और, और आज RJD के नए जिला अध्यक्षों की बैठक होनी है और ये बैठक काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जा रही है चुनावी तैयारियों को लेकर, क्योंकि इस बैठक में नए जिला अध्यक्ष को तेजस्वी यादव निर्देश देंगे और क्या कुछ करना है, किस तरीके से पार्टी को और भी मजबूत करना है बिहार में और बूथ स्तरीय कमेटी को मजबूत किस तरीके से किया जाए, इस पर रणनीति और मंथन किया जाएगा। और साथ ही आपको बता दें कि कल तेजस्वी यादव ने सभी विधायकों से बिहार विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुटने का आह्वान किया और साफ निर्देश दिए कि अब वक्त आ गया है कि बिहार विधानसभा चुनाव की तैयारियां में लग जाना होगा। और आज एक बार फिर से RJD के नए जिला अध्यक्षों की बैठक बुलाई गई है। नए जिला अध्यक्ष दो दिन पहले जगदानंद सिंह ने ऐलान किया था नए जिला अध्यक्षों का, आपको बता दें, जिसमें कि चौदह अति पिछड़ों को जगह दी गई है तो बारह यादवों को नए जिला अध्यक्ष में जगह दी गई है। कुल मिलाकर कहें तो RJD की तरफ से कवायद हो रही है कि जेडीयू के अति पिछड़ा वोट बैंक में सेंधमारी करने का, क्योंकि चौदह जो जगह पर है जो जिला अध्यक्ष बनाए गए हैं वो अति पिछड़ा समाज से आते हैं और बारह को यादव तबके का दिया गया। और माई समीकरण का भी नए जिला अध्यक्षों की सूची में बखूबी से ख्याल रखा गया है। आप कह सकते हैं कि जातीय समीकरण को पूरी तरीके से लामबंद करने के लिए RJD ने जो जिला अध्यक्षों की जो सूची तैयार की है और आज एक बार फिर राबड़ी आवास पर बैठक होनी है। कल भी बैठक हुई थी। कुल मिलाकर कहें तो RJD लगातार मंथन कर रही है, चुनाव को लेकर रणनीति तैयार की जा रही है। फिलहाल अभी तक के लिए इतना। इस बैठक में क्या कुछ होता है सबसे पहले हम आपको अपडेट देते हैं। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.